ओम नमाशिवाय आश्विन मास क्रिष्ण पक्ष प्रतिपदात इथी सुबह नौ बजे तक लगी रहेगी तर पस्चाद दितियात इथी प्रारंभ हो जाएगी चंद्रमा रेवती नक्षत्र में दिन भर चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी बुद्ध देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर पवित्र हेदय वाले हर कारे करने में समर्थ धार्मिक विचारधारा वाले और धन संपत्ति से युथ होते हैं ऐसे जातक विद्या प्रेमी गुडवान मगर दुविधा पूर्ण मना इस्थिती वाले बार बार निर्णे परिवर्टित करने वाले होते हैं हाला कि ऐसे जातक प्रभावशाली पूर्वानुमान लगाने में कुशल चतुर्टा से काम निकालने वाले योग्य और सक्षम अधिकारी और उच्चा विलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगर रहा ब्रिहस्पती और बुद्ध की इस्थिती अनुकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी पूरे दिन मीन राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी ब्रिहस्पती देव हैं आज भी राहू की नवम दिश्टी साथ ही सूरी और बुद्ध की सब्तम दिश्टी चंद्रमा पर पड़ती रहेंगी मगर आज चंद्रमा बुद्ध के नक्षत्र में बने रहेंगे जिससे बौधिक छमता का विकास होगा ब्रहमात्मा की स्थिती में सुधार आएगा ब्यावसाइक मामलों में अनुकूलता बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और आर्थिक स्थिती में सुधार होगा मेश रासिके जात्कों के लिए सारवीक संबेदन सीलता बनी रहेगी अनावस्य खर्च अंचाही यात्रा और अपवय का संकेत मिलता है मगर कारे छेदर के प्रयास सफल होंगे और नीजी निवेश के लिए पत्नी की प्रेरणा दावदायक सिद्ध होगी नई कारियोजनाओ के संपन्ध होने में गती आएगी सरकारी एजेंसियों से सहयोग और उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा रुके हुए काम संपन्ध होंगे आर्थिक लाव की स्थिती में उतार चड़ाओ बना रहेगा और स्वास संबंधी सावधानिया पेक्षित हैं विद्याक्तियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सैक्षडी कारियों में सहयो संक्यत मिलता है धन संबंधी मामलों में सहयोग मिल DAY आर्थिक लाव कि स्थिति आपके कारें छमता के उपर निर्भर करेगी सरकारी काम काश पूरे होंगे गर ग्रिहस्ति संबंधी मामलों में निवेष भी संभावित है नीजी संबंध प्रगाड होंगे और ुछ कामों म में आत्मिश्वास बढ़ेगा, विध्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा, प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामले अनुकूल रहेंगे मिथुन राशी वाले जातकों के लिए कारेच्षित से संबंधित मामलों में विश्थार होगा और सफलता जारी रहेगी चंदर्मा के बुद्ध के नक्षत्र में होना सहयोग, आत्मिश्वास और सफलता में विध्धी का संकेत देता है साजेदारी के कामों में भी सार्थक पेरणा बनी रहेगी और आर्थिक लाव का मार्ग प्रसस्त रहेगा सरकारी काम काज में रुकावट खत्म होगी और संतुष्टी महसूस करेंगे विध्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धों का प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और कुछ ना कुछ सीखते रहने की प्रगृति बनी रहेगी मगर स्वास संबन्धी जटिलताएं भी संभावित हैं सावधानी अप्रेक्षी थे करकराश के जात्कों के लिए रुके हुए काम संपन्ध होंगे आठिक पक्षुद्रिध होगा बहुत धिक छमता का विकास होगा और उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा सामाजिक वेरणा लावधायक सिद्ध होगी नई कार्योजनाव में इरादे मजबूत होंगे और विकास की दर में प्रिध्धी होगी सहयोगियों से लाव मिलेगा मगर अतिरिक जिम्मेदारी भी बनी रहेगी चंद्रमाद बुद्ध के नक्षतर में चलते रहेंगे इस लिए शारिरिक सम्वेदन सिन्ता और मानसिक दुष्चिन्ता का संकेत मिलता है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है विद्याथी प्रयास जारी रखें सफलता संभावित है धार्मिक भावना में बृद्धी योगी और वैवाहिक मामले सफल रहेंगे सिंग राशी वाले जातकों के लिए आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा और लाव की इस्थिती अच्छी रहेगी अपने आपको उर्जावान महसूस करेंगे घर ग्रिहस्ती और कार्यस्खल के विकास में रचनात्मक पहल जारी रहेगा नई कार्योजनाओं में सहयोग मिलता रहेगा कामकाज में गती आएगी और विचारा धीन मामले संपन्ध होंगे संतान संबंधी मामलों में चिंता बढ़ सकती है ग्रिहोपयोगी वस्तों में व्रिध्धीयोगी और यात्रा या प्रवाद संभावित है विध्याक्षियों को सार्थक फल मिल सकता है साथे साथ स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाई रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कर्ण्याराशी वाले जात्कों के लिए कारेश शेतर का बिस्तार होगा और नई कारी और जिनाव के प्रस्ताव सामने आएंगे भूमिवाहन या प्रापर्टी से संबंधी मामले मामलों में अनकूलता बनी रहेगी और उसमें निवेश संभावित है रुके हुए काम संबंध होंगे आर्थिक लाफ की इस्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी और साजे दारी के काम लाहुदायक रहेंगे मगर स्वास संबंधी जटिलताओं पर भ्यान रखना चाहिए और सरकारी कारियों में खर्च कांदेशा बनता है सिक्षपत और योगिता के छेत में प्रजा सार्थख होंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा और पारिवारिक दाईत्यू की पूर्ती होगी तूला राशिवाले जात्कों को स्वास संबंधी मामलों के साथ साथ कारे छेतर से संबंधित सावधानिया रखनी चाहिए मानसिक चिंता बनी रहेगी चंद्रमा बुद्ध के नक्षदर में छट्रें चल रहे हैं सावधानिय पेक्षित है साथ ही सामाने ढंग से चल रहे हैं कामों में रुकावट का अंदेशा बनता है हलाकि सकारात्मा प्रेरणा और सहयोग बरकरार रहेगा फिर भी कारे छेतर के कुछ पहलूओं पर मन ससंकित रहेगा आर्थिक लाभाब के परिश्रम के अनुसार मिलता जाएगा और अनावर से खर्च का संकित भी मिलता है विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है सेक्षरी कारियों में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं विद्याथियों के लिए कारेच छेतर की अनुकूलता बनी रहेगी और सकारात्मक प्रयासों का दोर जारी रहेगा पारिवारिक हस्तक छेप संभावित है मन मुताबिक काम होने में दिक्कत और रुकावटे हो सकती है आर्थिक पक्स सामाने रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे साजेदारी में लाव मिलेगा मगर पारिवारिक जायत की चिंता उत्साह में कमी और स्वास सम्बंधी जटिलताओं का संकेत मिलता है मिद्यार्थियों के लिए सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रखें और वैवाहिक प्रस्तावों में अनुकूलता बनी रहेगी धनुरासी वाले जातकों के लिए कारेच्षेद की नई योजनाओं का लाव मिलेगा और नई आवसर सामने आएंगे मगर कारेच्षेद में अनियमिताओं के साथ आथिक रुकावटें संभावित है मगर पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी सरकारी बिभार के रुके हुए काम पूरे होंगे और अविकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नियजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारी सफल रहेगी और आथिक लाव के इस्तिति मन मताबिक बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी प्रयास सार्थक होंगे मगरस्वास संबंधी सावधानियां रखनी चाहिए मकर राशी वाले जात्कों की क्रिया सिलता रुद्धिध रिच्छा सकती सहयोगात्म करूप से जारी रहेगा मगरस्वास संबंधी आवसक सावधानी रखनी चाहिए कारेच्षेथे संबंधित मामलों में पूर्ण सहयोग और सफलता का संकेत मिलता है और संबंधित यात्ताएं संभावित हैं साजेदारी सफल रहेगी विभागी करमचारियों का सहयोग मिलता रहेगा प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा संतान संबन्धी सुख समाचार मिल सकता है आर्थिक इस्थिती सामान रहेगी विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा प्रयास जारी रखें और ग्रिहो प्रियोंगी वस्तों में ग्रिध्धी होगी कुम्भर आसी वाले जात्कों के लिए कारे छेतर में सफलता मिलेगी द्रिह निश्चाय और आत्मिश्वास से योजनाय पूरी होंगी और आठिक लावमन मुताविक मिलता जाएगा नई कार योजनाव और साजेदारी के कामों में सफलता मिल सकती है नेजी निवेश के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे पतनी की सलाह और सकारात्मा पेरना से रुखते हुए काम संपन होंगे सासन सप्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा मगर कुछ कामों में अचानक रुकावट और विवाज की इस्तिती भी संभावित है वैवाहिक प्रयासों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा प्रत्योगी परिक्षाओं में प्रयास जारी रखे मीन रासी वाले जात्कों के लिए चंद्रमा आपकी रासी पर चल रहे हैं आत्मिक सुख और मानसिक संतुष्टी बनी रहेगी, कारेच्षेत से संबंधित मामलों में रचनात्म क्रियासिलता और उत्साह जना के स्थिति कायम रहेगी मगर महत्पुर निरनेट और ठोस निरनेट सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए हलाकि कारेच्षेत की निरनतरता बनी रहेगी, आर्थिक लाव सामानी रहेगा और सरकारी कामपाज पूरे होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सामानी होगा, सक्षा प्रत योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें, नेजे संबन्द प्रगार होंगे और वैवाहिक मामले अनकूल रहेंगे आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये